हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीप्ति। मेरे YouTube channel learn with me में आप सबका स्वागत है। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आज हम बनाएंगे गुजरातियों का फेवरेट Khatta Dhokla. इसके लिए बाज़ार में ढोकला फ्लावर रेडी मिलता है, मैंने वही पैकेट ले लिया है। वैसे दाल चावल भिगोकर आप घर में पीस कर वो भी बना सकते हैं। तो एक पैकेट मैंने यहाँ पर ढोकला फ्लावर ले लिया है। मेरे वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ like और शेयर ज़रूर करना और वीडियो अंत तक ज़रूर देखना। यकीन मानो ढोकले बहुत ही अच्छे बनने वाले हैं, तो कोई भी स्टेप्स मिस मत करना। तो एक बड़े से बर्तन में ये फ्लावर मैंने निकाला है, उसमें मोयन देने के लिए मैंने ऑयल डाल दिया है। उसको हम अच्छे से मिला लेंगे। मोयन डालने से ढोकला सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है और खाने में ड्राई नहीं लगता। इसको अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पर मैंने एक बाउल दही ले लिया है। दही का खट्टा होना बहुत ज़रूरी है। बाय चांस आपके यहाँ दही अगर खट्टा नहीं हो तो उसको थोड़ा गर्म कर लो, दही थोड़ा खट्टा हो ही जाएगा। अगर खट्टा दही रहा तो ढोकला बेटर फर्मेंट अच्छा होगा। थोड़ा सा मिलाने के बाद इसमें मैं हॉट वाटर डाल दूंगी। ऑयल, दही और हॉट वाटर ये सब डालने से उसमें फर्मेंटेशन अच्छा होगा। तो जितना अच्छा फर्मेंटेशन होगा उससे हमारे ढोकले सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेंगे और थोड़े खट्टे भी बनेंगे, जो स्वाद में बड़े अच्छे लगते हैं। तो हमें इस तरह का बैटर प्रिपेयर करना है। अच्छे से सब मिलाकर उसको अब हम ढककर पूरी रात या तो फिर छः से आठ घंटे के लिए हम छोड़ देंगे। वोम जगह पर रखने से फर्मेंटेशन अच्छी होगी। आठ घंटे के बाद अब हम देखेंगे कि हमारा बैटर कितना फर्मेंट हुआ है। वाह, देखो कितना अच्छे से फर्मेंटेशन हुआ है। चम्मच चलाकर देख लेते हैं। अच्छा Khatta Dhokla बनाने में थोड़ा टाइम तो लगता है। अभी मन हुआ और अभी रेडी, ऐसा नहीं होता। इसके लिए प्री प्लान ज़रूरी है। अभी हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे। नमक लास्ट में ही डालते हैं, नहीं तो फर्मेंट नहीं होगा। और इसके बाद मैं थोड़ी सी हींग डाल दूंगी। हींग डालने से अच्छा स्वाद आएगा।
अगर आप नहीं डालते हो तो ट्राई कर लेना। इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप, हाथ से अच्छे से बैटर को घुमाना है, कम से कम पाँच से सात मिनट। इससे बैटर में एरेशन होगा और अपने ढोकले में अच्छी सी जाली पड़ेगी। अब हम अदरक और हरी मिर्च ले लेंगे, उसको बारीक क्रश कर लेंगे। मिक्सी में नहीं करना है फ्रेंड्स, नहीं तो ढोकले का कलर ग्रीन हो जाएगा। तो ट्राई करना कि चॉपर में ही करना है। हरी मिर्च आप अपनी पसंद से ले सकते हो, जितना स्पाइसी चाहिए वो हिसाब से। तो मैंने बैटर एक बाउल में ले लिया है और उसमें जो क्रश किया हुआ हरी मिर्च और अदरक है वो मैं डाल दूँगी। इसमें हम बाद में इनो मिलाएंगे, तो एक बार जितना बैटर चाहिए उतना ही हम एक बाउल में निकाल कर सब मिक्स कर लेंगे। इसमें येलो कलर देने के लिए थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। आप अगर ये नहीं डालना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, वाइट ढोकले भी अच्छे लगते हैं। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती डालने के बाद अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें एक चम्मच इनो डाल दूंगी, इनो फ्रूट सॉल्ट। यहाँ पर मैंने लेमन फ्लेवर ले लिया है, मेरे पास वही था इसीलिए। अगर आपके पास प्लेन है तो वो डाल सकते हैं। यहाँ पर हमें इनो का ही यूज़ करना है। बेकिंग सोडा डालेंगे तो ढोकले का कलर कहीं-कहीं पिंक हो जाएगा, जो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। इनो के ऊपर दो चम्मच पानी डालकर सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनो डालने के बाद आपका बैटर थोड़ा सा और फूल जाएगा और यही चाहिए हमें। यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई में पानी गर्म करने रख दिया है और बीच में एक स्टैंड भी रख दिया है। चलिए अब एक बड़ी सी प्लेट लेके उसको हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और जो ढोकले का बैटर हमने रेडी किया है वो उसमें डाल देंगे। ऑयल से ग्रीस ज़रूर करना फ्रेंड्स, इजीली ढोकला बाहर आ जाएगा। अभी ढोकले का बैटर इसमें डालकर उस पर थोड़ा सा काश्मीरी रेड चिली पाउडर हम स्प्रिंकल करेंगे, या आप ड्राई जो सूखी वाली गार्लिक की चटनी आती है वो स्प्रिंकल कर सकते हैं, टेस्ट में बेस्ट लगेगा। और फिर इसको हम कम से कम 20 से 25 मिनट स्टीम करने के लिए रख देंगे, बीच में खोलेंगे नहीं।
20 से 25 मिनट तक इसको खोलना नहीं है, वो याद रखना है। पूरे पेशेंस के साथ यहाँ पर काम करना है। कश्मीरी रेड मिर्च पाउडर छिड़कने के बाद इसकी ब्यूटी देखो कितना अच्छा दिख रहा है। तो इसको अच्छे से स्टीम होने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करने में कंजूसी मत करना। और थोड़ा ज़्यादा पसंद आया है तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स वो सब के साथ शेयर करना, वो भी इंस्पायर होंगे ढोकला बनाने के लिए। तो बातों बातों में 25 मिनट निकल गए हैं, चलिए हम चेक कर लेते हैं। दिखने में हमारा ढोकला परफेक्टली रेडी दिखता है। नाइफ डालने के बाद क्लीन नाइफ निकले तो समझो ढोकला रेडी। तो लीजिए हमारा ढोकला सर्व करने के लिए रेडी है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, ब्रश से अच्छे से सब जगह लगा देंगे। ढोकले के ऊपर अच्छी सी शाइन आ जाएगी और खाने में भी ये ढोकला ड्राई नहीं लगेगा। तो ये सब स्टेप्स अच्छे से फॉलो करके आप एक अच्छा ढोकला बना सकते हैं। अभी तक देखा है तो मुंह में पानी तो आ ही गया होगा। तो आप ढोकला कब बनाते हो ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ पर ढोकले का पीस करके अब हम इसको सर्व कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे से जालीदार ढोकले बने हैं, सॉफ्ट और स्पंजी। ये ढोकला ऑयल, हरी चटनी एंड गार्लिक चटनी इनके साथ खाया जाता है। गार्लिक चटनी की रेसिपी अभी-अभी मैंने अपने चैनल पर डाली है, प्लीज़ आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं तो एंजॉय कर रही हूँ गर्मा गर्म ढोकला। इतनी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ दे रही हूँ तो आशा है कि आपने अब तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बस वो रेड जो सब्सक्राइब का बटन है उसको ग्रे कर देना है, वो एक ही बार करना है और फ्री भी है, तो प्लीज़ कर देना। तो thank you so much for watching my videos. Enjoy.